तीकमगड में भारती जन्ता पार्टी ने भवी रोड शो का आईजन किया यह आईजन मानस मनसी से प्रारंब होकर शहर के मुख्य मारगों से निकला और लोगों से भारती जन्ता पार्टी की केंद्र में सरकार बनने की अपिल की गई अब सेंसा तो उनका परिवार है नहरू जी थे इंद्रा जी आई राजीब भाईया आए सोनिय दीदी आई राहूल गान दी आए अब प्रियंका जी अब आपको मैं बताता हूँ क्यों लाए है प्रियंका जी को मालूम है आपनों मैं आज एक रहसुत घाटन करना हूँ सोनिय जी का बेटा कौन राहूल जी अब राहूल जी का बेटा है कोई या बेटी है कोई नहीं है और हारने के बाद कॉंग्रेस किसी के हाथ में नहीं चली जाए दीदी को लिया भहिया प्रियंका जी को ये राजनिती है कॉंग्रेस भारत में बिपक्ष की लड़ाई लड़ लड़ रही है। जब आप Central करी ना what to do the Parliament possess बस पास है खारुक अब्दू जी कि पार्टी मेभीवाजी की पार्टी नाइडू जी बनाएंगे हमने कभी नहीं सुना था कि 42 पचास सिट न लड़ो और उसके बाद 272 प्राप्ट कर लेंगे ये इसलिए अपने अपने इलाके में कुछ भी करें ये लेकिन एक में भी सामर्थ नहीं है कॉंग्रेस भी विपक्ष की लड़ाई लड़ रही है और यह पहली लड़ाई है जब जंजन में आपका यह चैनल लेकर जब आप जाते हूं मैं सब इंट्रिवू देखता रहता हूं आज भी जब आ रहा था तो एयरपोर्ट पे देख रहा था आप किसको वोट देंगा रहे साम भी वांट नरंद मोदी आप किसको सर देश सुरक्षित है देश कह रहा है नरंद मोदी और राहुल गांधी जी विपक्ष की लड़ाई लड लेकिन अब फिर्स लीडिंग करते हैं उनको सिकुड़ना खेलना यही दिखता है ऐसी बाते कौन करता है अब नाराज हो जाते हैं जब कोई पपू कहता है तो ऐसी बाते घर में मुन ना पपू टिल लुमिन वही बहुते बाते करते हैं अब देखिए अपने गाउं में ब पर इच्छा नहीं लेनी चाहिए देश की जनता बहुत विविख से और जानती है यह आएंगे नहीं और जबदस्ती की नाटक बाजी कर रहे हैं गरीबी हटी क्या उन्नी सो एकरतर में इंद्रा जी ने कहा था हटी क्या इसलिए बाते वैसी करना चाहिए और जनता के गले उत्रे आज दिक विजए शिंग ने दोपाल में पैदली आतरा शुनती है पुनी विजान सवाएं पैदल जाने हैं वो हेलिकॉप्टर से जाएं हमें क्या लेने देना जब आदमी को लगता है कि अब हमहार रहे हैं तो किसको बुलाते हैं वो सीतारा मेर्चुरी क्या बोलता है लोगों ने हिंदू हिंसक होता है रामाइन और महा भरत में हिंसा की बाते कही खईए अब जीव सीता राम जी के पिता जी ने कितनी गलती कि उनका नाम सीता राम रखा एचरी जी को समझना चाहिए कि उनके पिता जी कितने विवेग सील थे कि उनका नाम सीता राम रखा आदर का भाव मर्यादा पुरसुत्तम राम मा जान की भय प्रकट किर्पाला दीन दयाला मा भी प्रकट हुई थी प्रित्री से और भगवान भी यग से प्रकट हुई थी और इसलिए ये गीत प्राथना बनिया भय प्रकट किर्पाला दीन दयाला कौसल्या हितकाई इसलिए सीता राम जी बोल गए कि हिंदू ये सम उल्टे सीधे लोग बुला रहे हैं बुलाते रहें जिसके देश में कोई वजूद नहीं है जो संगठन कतम हो गया CPI CPI उन नेताओं को बुला कर गाली गलोज करवा रहें दिग्विजे सिंग जी ने देखिए दिग्विजे सिंग जी हमेशा साध्वी से मात खाते हैं इसी टीकमगड की बेटी साध्वी उमास्री भारती ने 2003 में 10 साल के सत्ता धारी दिग्विजे सिंग को किस ने उता रहा थ साध्वी जी ने और फिर साध्वी आती है 15 साल बाद संसद में नहीं जा पाएंगे इनके साध्वी इनके लिए पूरी तरह से क्या है इसलिए उनको समझना चाहिए वो तो सोचे थे कोई लड़ेगा अब गिर गए अब उनसे पूछे कहते मैं भोपाल में मंदिर बनाऊंगा हमने का कि राम मंदिर में क्या सायोग करोगे वहाँ समर्थन कर दो